हेलो गाईज आएम अनुप्री अगरवार आज मैं आपको सिखाऊंगी ट्रिपल एस से तरह तरह के डिजाइन बनादा कि किस तरीके से आप एस एल्फबेट से आप डिजाइन बना सकते हैं फिर्सली हम बनाएंगे एस लाइक दिस दिन राइट एंसाइट पर बनाएंगे एस देन लेफ्ट एंसाइट बनाएंगे अब मैं आपको बताऊंगी कि स्थरीके से हम एस से हम डिफ्रेंट डिजाइन बना सकते हैं सबसे पहले हम सेंटर वाले एस को यूज करेंगे इसमें हम सबसे पहले एक हम डग बनाएंगे लाइक दिस उसका हम फेस बनाएंगे देन हम उसकी बीक बनाएंगे ऐसे और उसकी आइस बना देंगे तो इस तरीके से डग का फेस रेडी हो गया ये इसके नीचे की जो बॉडी है उसमे हम उसके हम फैदरस बनाएंगे उसको हम थोड़ा ऐसे एकस्टेंड करेंगे देन हम इसको इसके नेक से जोइन करेंगे फिर हम इसके फैदरस बना देंगे इस तरीके से आपकी ये डग रेडी हो जाएगे नीचे हम water का effect देंगे like this तो friends देखे हमने ऐसे किस तरीके से हमने डग बना दी अब हम इसकी eyes को highlight कर देंगे इस तरीके से बाकिया आप इसमें coloring भी कर सकते हैं मैंने तो अभी बस आपको draw करके दिखाया है then हम जाएंगे second S पर second S से ऐसे आप कुछ traditional designs बना सकते हैं जैसे कि मैंने इसको कुछ अंभी shape दे दी like this यहां से भी मैंने इसको ऐसी shape दे दी इस तरीके से इस तरीके से फिर इस वली चोट से हम इसको थोड़ा सा curve में करेंगे इसको हम थोड़ा सा curve करेंगे यहां पर हम three dots देंगे यहां पर हम three dots दे सकते हैं तो यह आपका एक motive ready हो जाएगा इस तरीके से इसको आप किसी चीज़ पर भी print कर सकते हैं और अपनी ड्राइंग में copy में या फिर किसी भी चीज़ में आप इसको use कर सकते हैं इस तरीके से तो friends यह हमारा एक motive बन गया है इसको आप embroidery में use कर सकते हैं या coloring में use कर सकते हैं या फिर आप किसी भी drawing में motive को as a card में भी use कर सकते हैं तो यह हमारा second motive ready हो गया then हम बनाएंगे third motive third motive में हम यहां पर एक flower बनाएंगे then यहां पर एक flower बनाएंगे then यहां पर एक हम भी बना देंगे इस तरीके से में यहां पर भी एक अंबी बनाएंगे इस pattern को अंबी बोलते हैं क्योंकि अंबी shape में है तो friends देखिए हमारा यह भी हमारा बनता जा रहे मोटिफ इस तरीके से हमारा third motive भी ready होने बाला है इसको तो मैंने black pencil बनाया है बट आप इसमें color कर सकते हैं इसको colorful motive भी बना सकते हैं pencil color यूज कर सकते हैं water color यूज कर सकते हैं देखिए one two and three three motives हमारे ready हो गए so दोस्ट अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप उसको like करिए share करिए and subscribe करिए okay bye